मालिक, क्या इस बार भी लेट होगा पगार?
पप्पू का, राजू का, छोटू का, सबके पगार का हिसाब करेगा तेरा मालिक मिनटों में।
वो कैसे?
PagarKhata के आकर्षक फीचर्स के साथ, क्योंकि स्टाफ खुश रहेगा तभी तो बिजनेस आगे बढ़ेगा।
आज ही PagarKhata डाउनलोड करें।
Toolkit case में गिरफ्तार की गई बेंगलुरु की दिशा रवि ने जमानत पर बाहर आने के बाद पहली बार कोई बयान जारी किया है। चार पन्ने का यह बयान उन्होंने Twitter पर शेयर किया। तेरह March को ट्वीट किए गए इन पन्नों में दिशा का पूरा बयान या यूं कहें कि आप बीती दर्ज है। उन्होंने Tihar के अनुभव को भी बताया और साथ ही पर्यावरण से जुड़ी बातें भी कही हैं। साथ ही ये भी कहा कि क्लाइमेट जस्टिस के लिए उनकी लड़ाई आगे भी जारी रहेगी। जानते हैं क्या लिखा है दिशा ने। बाईस साल की दिशा ने शनिवार तेरह March को अपनी चुप्पी तोड़ते हुए लिखा कि विचार कभी नहीं मरते और सच हमेशा बाहर जरूर आता है। उन्होंने Media की भूमिका पर भी सवाल उठाए और कहा कि मेरे कामों को दोषी ठहराया गया था, लेकिन कानून की अदालत में नहीं बल्कि टीआरपी चाहने वालों द्वारा स्क्रीन पर। उन्होंने लिखा, मैं तो भाग्यशाली थी कि मुझे प्रो बोनो यानी कि अच्छे पेशेवर द्वारा फ्री या बहुत कम फीस में कोर्ट में पैरवी करना जैसी कानूनी सहायता मिली, लेकिन उनका क्या जिनको यह नहीं मिलती, उन लोगों का क्या जिनकी कहानियों की मार्केटिंग नहीं हो सकती, उनका क्या जो अभी भी जेल में हैं, उनका क्या जो हाशिए पर हैं और आपकी स्क्रीन के योग्य नहीं हैं। फरवरी में जेल में बिताए वक्त न्याय प्रक्रिया को भी उन्होंने याद किया और लिखा, जब कभी किसी ने मुझसे पूछा कि अगले पांच सालों में खुद को कहाँ देखती हो, तो मैंने कभी जवाब में जेल नहीं कहा होगा। मैं खुद से पूछती रही कि उस वक्त वहां पर होना कैसा था, लेकिन इसका कोई जवाब मेरे पास नहीं था। इससे गुजरने का केवल यही एक तरीका मुझे समझ आया कि मैं ये मान लूं ये सब मेरे साथ नहीं हुआ है। तेरह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को पुलिस मेरे दरवाजे पर नहीं आई, मेरा फोन नहीं लिया, मुझे गिरफ्तार नहीं किया, मुझे कोर्ट नहीं ले गए और Media वाले वहां अपने अपने लिए जगह नहीं तलाश कर रहे थे। उन्होंने लिखा कि जब मैं कोर्ट में खड़ी थी तब मुझे नहीं पता था कि कोर्ट में क्या बोलना है और जब तक मेरी कुछ समझ में आता मुझे पाँच दिन की पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया। उन्होंने लिखा कि उन्हें इस बात की कोई हैरानी नहीं है कि उनकी तस्वीर न्यूज़ में छाई रही और टीआरपी चाहने वाले टीवी चैनलों ने उन्हें दोषी ठहरा दिया। उन्होंने लिखा, पांच दिन खत्म होने पर मुझे तीन दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। Tihar में मुझे हर दिन, हर घंटे और हर सेकंड तक का पता था। मैं अपनी सेल में बंद ये सोच रही थी कि धरती पर जीविका के मूल तत्वों के बारे में सोचना कब से अपराध हो गया। कुछ लोगों के लालच की कीमत लाखों लोग क्यों चुका रहे हैं? अगर हम कभी ना खत्म होने वाले इस लालच को रोकने के लिए कदम नहीं उठाते हैं तो इंसानियत भी खत्म हो सकती है। उन्होंने आखिर में सोनी सोरी के हवाले से लिखा कि हमें हर दिन धमकी दी जाती है, हमारी आवाज़ें कुचल दी जाती हैं, लेकिन हम लड़ते रहेंगे। आपको बता दें कि दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट ने तेईस फरवरी को उन्हें एक लाख रुपए के निजी बॉन्ड पर जमानत दे दी थी।
उन्हें जमानत देते हुए पटियाला हाउस कोर्ट के जज धर्मेंद्र राणा ने अभिव्यक्ति की आज़ादी और नागरिकों के लोकतांत्रिक अधिकारों को लेकर कुछ महत्वपूर्ण टिप्पणियां भी की थी। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने दिशा को 13 फरवरी को उनके बेंगलुरु स्थित घर से गिरफ्तार किया था। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी वरुण ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।